नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रश्नकाल विद meenakshi kandwal। तो आज प्रश्नकाल में जिन तीन बड़ी खबरों में हम उठाएंगे प्रश्न, सबसे पहले बात होगी पाकिस्तान की। पाकिस्तान का सामूहिक मजाक उड़ाया जाना या तंज कसना कोई नई बात नहीं, लेकिन आज प्रश्न ये है कि पाकिस्तान की खबर में क्या हिंदुस्तान के लिए कुछ सबक छिपे हैं? क्या राजनीति और धर्म के घालमेल का नतीजा है पाकिस्तान? आगे प्रश्न सिनेमा से जुड़े भी होंगे। क्या इस देश में अब फिल्म ही सबसे बड़ा मुद्दा है, बाकी सब मुद्दे खत्म हो गए हैं? और आखिर फिल्म the kerala story को लेकर सरकारों ने अपना सारा काम धाम क्यों छोड़ दिया है? तीसरी स्टोरी जुड़ी होगी चीता से। KUNO national park में हाई प्रोफाइल चीते विदेश से लाए गए, लेकिन उनकी मौत का जिम्मेदार कौन है? धूमधाम से चीतों को लाया तो गया, लेकिन क्या आज वो चीते गंभीर लापरवाही का शिकार हो गए हैं? तो आइए शुरुआत करते हैं प्रश्नकाल। तो प्रश्नकाल में सबसे पहले बात चीतों की हो रही है, क्योंकि तस्वीरें शायद आप भूले नहीं होंगे। टीवी पर कितने आकर्षक सेट लगाए गए थे, स्टूडियो से लेकर न्यूज रूम तक चीते टहल रहे थे, एंकर्स के आगे पीछे घूम रहे थे, क्रिएटिविटी का अथाह समंदर उन दिनों स्क्रीन्स पर दिखाई दे रहा था। मानो कोई उत्सव है, कोई जश्न है, सेलिब्रेशन है, जैसे कोई नई दुल्हन घर आ रही हो। और ये सब तब हो रहा था जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन यानी 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से 8 चीते भारत लाए गए थे। प्रधानमंत्री ने उन मेहमान चीतों का स्वागत किया और मध्य प्रदेश के KUNO national park में उन्हें छोड़ा। पहले नामीबिया और फिर दक्षिण अफ्रीका से चीते आए, तो कुल मिलाकर 20 चीते भारत में हो गए। लेकिन जिक्र आज इसलिए हो रहा है क्योंकि हाल ही में दक्षिण अफ्रीका से लाए गए एक चीते की मौत हो गई है और बीते डेढ़ महीने में 3 चीते खत्म हो गए हैं, जिससे संख्या घटकर 17 हो गई है। मौत की बीमारी क्या है, इस पर प्रश्न है। वजह बताई जा रही है कि बाड़े में मौत हुई तीसरे चीते की और पहले के 2 चीते जो है बीमारी की वजह से खत्म हो गए। लेकिन चौंकाने वाली रिपोर्ट दैनिक भास्कर अखबार में छपी, जहां पर साउथ अफ्रीका में प्रिटोरिया यूनिवर्सिटी के वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट एड्रियन टेड्रिफ ने फीमेल चीता साशा की मौत की वजह बताई। उन्होंने कहा कि चीते की मौत होगी ये 2 महीने पहले से पता था। चिंता की बात यह है कि नामीबिया से लाए गए 19 चीतों में से 2 और चीतों पर किडनी की बीमारी की आशंका है। लेकिन सवाल तो यह है कि जिस धूमधाम के साथ चीतों को लाया गया था, आज उसी गंभीरता के साथ उन चीतों पर रिपोर्टिंग क्यों नहीं हो रही है? उनकी देखरेख का स्टेटस क्या है? उनकी हेल्थ कैसी है? क्या वो नए माहौल में सेट हो गए हैं? क्या ये सब कुछ जानने का हक देश की जनता को नहीं है? लेकिन मध्य प्रदेश के वन मंत्री विजय शाह का बयान देखिए, वो कहते हैं चीते की मौत सामान्य घटना है। शायद हो सकता है उनकी कैलकुलेशन इस बात पर आधारित है कि 3 चीते मरे तो 4 शावक पैदा भी हुए, यानी अपना हिसाब फिट है। लेकिन चीते की मौत की घटना सामान्य घटना नहीं हो सकती, क्योंकि खुद चीतों का भारत आना सामान्य घटना नहीं थी। वो भारत सरकार के अथक प्रयासों से ही मुमकिन हो पाया था।
चीते 50 साल की कोशिशों के बाद भारत आए थे। 1972 में पहली बार इंदिरा गांधी के समय ईरान से चीतों को लाने की कोशिश हुई, लेकिन कामयाब नहीं हुए। फिर 2009 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के समय एक बार प्रयास हुआ, लेकिन फिर कोशिश रंग नहीं लाई। आखिरकार 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पहल पर 8 चीते नामीबिया से भारत आए। चीतों को भारत लाने की जरूरत क्यों पड़ी, अब जरा यह भी समझ लीजिए। आखिरी बार भारत में चीता 1948 में दिखा था, आजादी के एक वर्ष बाद। लिहाजा उन्नीस सौ बावन में चीतों को विलुप्त घोषित कर दिया गया और इसके 27 साल बाद उन्नीस सौ उन्यासी में चीतों को बसाने की योजना बनी। 2010 में नामीबिया से इस सिलसिले में बातचीत की शुरुआत हुई और उसके बाद ही आखिरकार 17 सितंबर 2022 में 8 चीतों की एंट्री भारत में संभव हो पाई। जाहिर है चीतों को इसीलिए इतने बड़े इवेंट के बीच भारत लाया गया था, हालांकि इसकी आलोचना भी हुई थी। लेकिन हमारा सिस्टम देखिए कि जितनी गंभीर कोशिशें चीतों को विदेश से भारत में लाने की हुई, 3 चीतों की मौत के बाद अब उनके संरक्षण पर सवाल उठ रहे हैं। जाहिर है हाई प्रोफाइल चीतों की उचित देखभाल सुनिश्चित करना होगा और अगर ऐसा नहीं होता तो इस तरह के अनकंफर्टेबल सवाल और असहज करने वाले सवाल पूछे ही जाएंगे। और अब बात पाकिस्तान की, क्योंकि पाकिस्तान का मसला हमसे भी जुड़ा है, यानी हिंदुस्तान का भी है। पाकिस्तान के जो हाल हो गए हैं उस पर सोशल मीडिया पर मैं कई रिएक्शंस देख रही हूं, जहां पर लोग बड़े खुश हो रहे हैं, तंज कस रहे हैं, कह रहे हैं कि पाकिस्तान का ये हाल तो होना ही था वगैरह वगैरह। लेकिन देखिए, स्वाभाविक है, लाजमी है ये रिएक्शन, इसे लेकर मैं किसी की आलोचना नहीं कर रही हूं। लेकिन इस तरह की सिचुएशन को अंग्रेजी में सैडिस्टिक प्लेजर कहते हैं, मतलब पर पीड़ा में आनंद। और वो पीड़ा हमारे पारंपरिक दुश्मन मुल्क माने जाने वाले पाकिस्तान को हो तो हमारा आनंद परमानंद में बदल जाता है। ये एक इंसानी प्रवृत्ति है, लेकिन जरा थोड़ा सा ठहरिए और सोचिए, आपको लग जाएगा कि पाकिस्तान का संकट सिर्फ पाकिस्तान का नहीं, खासकर हिंदुस्तान के लिए एक लेसन है, एक पाठ है, एक सीख है और एक सबक है। वो कैसे, अब जरा ये भी समझ लेते हैं। पाकिस्तान आज क्यों एक फेल्ड स्टेट बन गया है, इसकी जो मोटी-मोटी वजह समझ में आती हैं। नंबर एक, पाकिस्तान में डेमोक्रेसी, लोकतंत्र कभी पनप नहीं पाया। 33 साल तो प्रत्यक्ष रूप से फौज ने हुकूमत की और बाकी के करीब 42 साल फौज ने पर्दे के पीछे से रहकर कठपुतली सरकारें वहां पर चलाई हैं। डेमोक्रेसी कभी जड़ें जमा नहीं पाई तो संविधान रद्दी टोकरी में चला गया। वहां के हुक्मरानों ने सियासत और मजहब का ऐसा खतरनाक कॉकटेल तैयार किया कि वो पाकिस्तान के लिए ही भस्मासुर बन बैठे।
तो इससे तीन बड़ी चीजें निकलती हैं, डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र, संविधान जिसे पाकिस्तान में आइन कहते हैं, और तीसरा है मजहब। एक देश के तौर पर भारत खुशनसीब है कि इसको बनाने वालों ने, जिसने भारत की परिकल्पना को तैयार किया, शुरुआत से इस बात पर जोर दिया कि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री हैं जहां पर हर तबके को अधिकार हो। इस बात पर भी खास जोर दिया गया कि स्टेट का यानी देश का अपना कोई मजहब नहीं होगा, मतलब सरकार किसी एक धर्म की तरफ नहीं झुकेगी, उसका अपना कैरेक्टर सेक्युलर रहेगा, जिसे हम सर्वधर्म समभाव भी कह सकते हैं। लेकिन यहां पर गौर फरमाइए, संविधान में सेक्युलर होने की बात स्टेट के लिए कही गई है, नागरिकों के लिए नहीं, यानी कि धर्म के साथ लोग अपनी आस्था को स्वतंत्रता के साथ जी सकते हैं। भारत के संविधान में प्रस्तावना है, जिसे अक्सर हम प्रियम्बल भी कहते हैं, उसमें साफ लिखा गया है कि समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की आजादी है। तो देश के संविधान में नागरिकों के लिए विश्वास, धर्म, उपासना की आजादी ही निहित है, लेकिन स्टेट को यानी सरकारों को इससे अलग रहने के लिए कहा गया है। जाहिर है ये बहुत सोचने विचारने के बाद ही संविधान में शामिल किया गया। पाकिस्तान में अब तक जो कुछ हुआ और पाकिस्तान का भविष्य जिस गर्त की तरफ जा रहा है वो तो सबके सामने है, लेकिन जो व्यवस्था हमारे संविधान ने हमें दी, पाकिस्तान में उन्हीं अहम बिंदुओं को नजरअंदाज किया गया और इसीलिए भारत महान है और पाकिस्तान का नतीजा सबके सामने है। एक मुल्क लगभग कोलैप्स हो चुका है, जबकि एक स्वतंत्र देश के तौर पर भारत और पाकिस्तान ने दोनों ने एक साथ अपना सफर शुरू किया था। आज पाकिस्तान कहाँ है और हम कहाँ हैं, फर्क साफ है। मैं अक्सर पाकिस्तान के मीडिया, सोशल मीडिया में जो चीजें चल रही हैं वहां पर भी नजर रखती हूं, तो एक बात कॉमन दिखाई देती है, वहां के पढ़े लिखे और समझदार लोग, बल्कि अब तो मैं कहूंगी कि आम जनता भी कहती है कि हिंदुस्तान से सीखो, उन्होंने कैसे अपनी जमहूरियत को संभाला है, जिंदा रखा है। लेकिन हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान से सीखो, और पाकिस्तान से क्या सीखो, क्यों सीखो, अब जरा ये भी समझ लीजिए। इस बात का जवाब है कि पाकिस्तान के कोलैप्स होने से हमारे लिए सबक है चिंतन से जुड़े हुए। पहला सबक, लोकतंत्र का मजबूत होना बहुत जरूरी है। दूसरा सबक, देश में संस्थाओं का मजबूत होना बहुत जरूरी है, क्योंकि हर किसी संस्था की अपनी आइडेंटिटी है। तीसरा सबक, धर्म को राजनीति से अलग रखना बहुत जरूरी है। और चौथा सबक, किसी भी नफरत का पनपना, किसी भी तरह की नफरत का पनपना देश और समाज दोनों के लिए नुकसानदेह है। एग्जाम्पल तो कई हो सकते हैं, लेकिन चिंता हमें होनी चाहिए। इसीलिए प्रेस की आज़ादी का जिक्र आपके सामने करती हूँ। पाकिस्तान से भी नीचे खड़े हैं इस मामले में हम। हाल में जो वर्ल्ड फ्रीडम प्रेस इंडेक्स जारी हुआ, उसमें 180 देशों में से भारत की रैंकिंग 150 से गिरकर 161 पर पहुंच गई, जबकि पाकिस्तान की रैंकिंग में सुधार हुआ है और वो एक सौ सत्तावन से उठकर 150 तक पहुंच गई है।
लोकतंत्र की मजबूती संस्थाओं की मजबूती पर बहुत हद तक निर्भर करती है। मतलब आपकी विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, निर्वाचन आयोग, जांच एजेंसीज, मीडिया, ये सब मिलकर लोकतंत्र को मजबूत करने का काम करते हैं। ये किसी भी हेल्दी डेमोक्रेसी के लिए रीढ़ माने जाते हैं, वरना विफलताओं का पाकिस्तान मॉडल तो हम सबके सामने है ही। और इसीलिए एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते आपको अपने लोकतंत्र की मजबूती के प्रति आगाह रहना चाहिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टोरी की तरफ। बात फिल्म the Kerala story की, बल्कि ये कहें कि केरला स्टोरी के बहाने राजनीति चमकाने का जो खेल चल रहा है, बात उसकी करते हैं। मुझे तो पिछले कुछ दिन से ऐसा लगने लगा था कि मानो देश का सबसे बड़ा मुद्दा इस वक्त मात्र एक फिल्म है। मैं यहाँ इस विषय पर नहीं जाऊंगी कि केरला स्टोरी फिल्म कितनी हकीकत है, कितना फसाना है, ये सब कुछ मैं आपके ऊपर दर्शक होने के नाते आपके बुद्धि विवेक पर छोड़ती हूँ। लव जिहाद की घटनाओं से इनकार नहीं है, ना ही इनकार इस बात से है कि आईएसआईएस में केरल से कैसे युवा भर्ती होने पहुंच गए। ये गंभीर विषय है, लेकिन केंद्र से लेकर राज्य की सरकारें जिस तरह इस फिल्म के लिए पीआर करती हुई दिखाई दे रही हैं, वो जरूर ध्यान खींचता है। इस फिल्म को लेकर हुआ क्या है पहले वो जान लीजिए। फिल्म को मध्य प्रदेश में की शिवराज सरकार ने टैक्स फ्री कर दिया, फिर उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने फिल्म को टैक्स फ्री कर दिया, पश्चिम बंगाल में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी सरकार ने फिल्म को बैन कर दिया, तमिलनाडु में कहीं भी इस फिल्म की स्क्रीनिंग नहीं हो रही, हालांकि स्टालिन सरकार ने घोषित पाबंदी नहीं लगाई है। वैसे मुझे लगता है कि किसी फिल्म का कई राज्यों में टैक्स फ्री होना और नेताओं का समर्थन फिल्मों को मिलना, ये भी कोई नई बात नहीं है। किसी फिल्म के प्रदर्शन पर रोक लगना या उसे प्रमोट किया जाना कुछ भी नया नहीं है, इसमें पहले भी होता रहा है, आगे भी होगा। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि खुद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर्नाटक की चुनावी सभा में the Kerala story का जिक्र कर रहे हैं और उसे आतंकी साजिश पर बनी फिल्म बता रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने भी चुनावी सभा में केरला स्टोरी फिल्म का जिक्र किया। जाहिर है जब टॉप बॉस ही ये कह रहे हैं तो उनका कहना ही काफी है। उसके बाद फिल्म के प्रमोशन के लिए राजनीतिक स्तर पर एक अलग तरह का ध्रुवीकरण देखने को मिला। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी फिल्म देखने की इच्छा जाहिर की। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी तो बाकायदा घोषणा करके फिल्म देख भी आए और मोदी सरकार में सूचना प्रसारण राज्य मंत्री anurag thakur तो कुछ टीवी चैनल के एंकर्स के साथ फिल्म देखने के लिए गए। तो सारा काम धाम एक तरफ और फिल्म का प्रमोशन एक तरफ। जो काम फिल्म के प्रोड्यूसर का, डायरेक्टर का, डिस्ट्रीब्यूटर्स का, कंपनीज का होता, वो जिम्मा ऐसा लग रहा है कि सरकार ने अपने ऊपर ले लिया है। इससे पहले the Kashmir files film के लिए भी सरकार पूरी तरह से एक्टिव मोड पर दिखाई दी थी। वो शायद पहली ऐसी फिल्म रही होगी जिसके लिए देश के प्रधानमंत्री से लेकर केंद्रीय मंत्रियों तक ने जनता से फिल्म देखने की अपील कर डाली। The kerala story को लेकर भी सरकार से लेकर बीजेपी और तमाम राइट विंग की लाइन लेंथ इस विषय पर सेम है और इसीलिए इस फिल्म को एक खास तरह के राजनीतिक चश्मे से देखने वाले भी कम नहीं।
हालांकि ये तथ्य भी किसी से छिपा नहीं है कि केरल राजनीतिक तौर पर भी बीजेपी और संघ परिवार के लिए एक बड़ा चैलेंजिंग स्टेट रहा है। आरएसएस ने केरल में सबसे पहले 1942 में अपनी मौजूदगी दर्ज की थी, लेकिन वो सिर्फ एक रीजन मालाबार तक ही सीमित थी। साल 2017 तक केरल में आरएसएस की रोजाना लगभग 5000 शाखाएं लग रही थी। हालांकि बीजेपी के लिए केरल एक उपजाऊ जमीन आज तक नहीं बन पाया है, लेकिन 2024 का चुनाव बीजेपी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें भी केरल इसलिए अहम है क्योंकि यहाँ पर लोकसभा की 20 सीटें हैं। 2014 के चुनाव में बीजेपी केरल में एक भी सीट नहीं जीत पाई थी। हालांकि वोट परसेंटेज 10.45% का रहा था। 2019 में बीजेपी का वोट परसेंटेज बढ़कर 13% हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी एक भी सीट वहां पर नसीब नहीं हुई। केरल को लेकर बीजेपी कई एक्सपेरिमेंट्स कर चुकी है, जैसे केरल की हस्तियों को प्रमुख जगह पर लाया जा चुका है, पीटी उषा खुद इसकी उदाहरण है। अब 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले the Kerala story के जरिए केरल को चर्चाओं में लाया जा रहा है, उस पर एक पब्लिक डिस्कोर्स तैयार किया जा रहा है, एक परसेप्शन है जो तैयार किया जा रहा है। हालांकि केरल सरकार और दूसरी विपक्षी पार्टियां इसे केरल जैसे पढ़े लिखे समृद्ध राज्य को बदनाम करने की साजिश करार दे चुके हैं, लेकिन जिस तरह से बीजेपी और उसकी सरकारें इस फिल्म को प्रमोट कर रही हैं, उसकी पॉलिटिकल मैसेजिंग साफ है। आप खुद समझदार हैं, मैसेज पढ़िए। चलिए इसी के साथ प्रश्नकाल में आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा। अपना फीडबैक ज़रूर दें, क्या हमें शो में इम्प्रूव करना चाहिए और किस तरह की स्टोरीज़ पर आप और कॉन्वर्जेशन देखना चाहेंगे, इसका भी जिक्र करें कमेंट्स में, ताकि हम इस कार्यक्रम को हर हफ्ते और बेहतर करते चले जाएं। बहुत धन्यवाद देखने के लिए। आप चाहें तो हमें सपोर्ट कर सकते हैं सुपर thanks खरीद कर। इसके अलावा चैनल को ज्वाइन करिए और हमारे परिवार को, कुनबे को, news beatz के कुनबे को बढ़ाइए। बहुत धन्यवाद।